अजी स्टूदेंट्स आज जसी अपनी प्लस्टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे ग्यारमी ऐसे दा ग्रीन रेवलुशन जिसनू के नॉर्मन यी बरलॉग ने लिख्या होया है इस चैप्टर दे आज जसी शोर्ट अंसर टाइप क्वेस्टन आंसर कवर करांगे एह वीडियो इस चैप्टर दे सिरीज दा सड़ा चोथा वीडियो होएगा तुडेंट्स इस चैप्टर दे पहले वीडियो दे विच असी इस चैप्टर दे राइटर नॉर्मन यी बरलॉग दे बारे जो इंट्रड़क्टरी पेराग्राफ है उसनों डिसकस किता है आते नाल ही इस चैप्टर दे पहले पांच पैसेजिज नों डिसकस किता है मैं उमीद कर दा हां कि तुसी ए वाला वीडियो ज़रूर देख्या होएगा जे कर तो अड़ा ही वीडियो मिस होया है ता मैं तुन्हों सक्रीन दे टोप राइट कॉर्णर दे अपर इस वीडियो दा लिंक परवाइट कर रहे हैं हां ता जो तुसी ए पहला वीडियो देख पाऊं इसे तरहां स्टूरेंट्स इस चैप्टर दे दूसरे वीडियो दे विच मैं इस चैप्टर दे बाकी पैसेजिज उन्हों डिसकस किता है जि मैं के तुसी सक्रीन दे उपर देख पा रहे हूं मैं इस चैप्टर दे टेक्स दे विच जिन्हे भी difficult terms आयने उन्हानू मैं पढ़ी easy language दे विच तानू explain किता है अते इस चैप्टर दे glossary notes दे विच जिन्हे भी terms आयने उन्हानू भी मैं नालो नाल explain किता है उमीद कारदां बच्चे हूं के तुसी यहे वाला वीडियो जरूर देख्या हूएगा जे कर तोड़ा यहे वीडियो मिस होया है ता मैं तो नू सक्रीन दे टो प्राइट कॉर्नर दे उपर इस दूसरे वीडियो दा भी लिंक प्रवाइट कार रहे हां हां ता जो तुसी आज वाले सारे question answers नू चंगी तरह समझ पाऊं इस chapter दे तीसरे वीडियो देविच अपा इस chapter दे comprehension वाली exercise देविच जो multiple choice type question answers देते हुए ने उना नू discuss केता सी तो अट इस exercise देविच बहुत सारे multiple choice type questions सी बच्चेव मैं उना नू बहुत ही easy trick के देविच तो अनू समझाया ऐसी उमीद है बच्चेव तो अनू हे सारे multiple question answers जड़े ने इस समझ आगे होंगे परन तुझे कर कोट आई video मिस होया है ता मैं तो अनू सक्रीन दे टोप राइट कॉर्णर दे उपर इस chapter दे multiple choice type question दे video दा link प्रवाइट कर रहे हां जिस्ते जाके तुसी ये वाला वीडियो भी देख साकते हो तो अड़ी इसे comprehension वाली exercise दे विच कुछ short answer type वाले questions भी ने जिमेंके तुसी 4th question जो देख रहे हूँ इसे तरह 5th question भी short answer type question है तेसे तरह last 10th question भी short answer type question है तेस तरह तो अड़ी exercise दे विच तिन short answer type questions ने परंतु मैं आज वाले वीडियो दे विच कुछ होर short answer type questions भी इंकलूड किते ने जो के मनु लगदा है के हो examination point of view देनाल पहुत ज्यादा इंपोर्टेंट ने ता आज वाले वीडियो दे विच बचे आपा इह सारे short answer type questions डिसक question helping verb नाल शुरू हो रहा है ता इस तो पता लादा है के हिस दा answer yes और no दे विच है ता की शेरां मिच रहन वाले जड़े लोग ने dwellers दा मतलू हुंदा बचे व वसनीक जो शेरां च रहन देने अ ते वो शेर किते देने जी rich countries अमीर देशां दे जड़े शेरी वसनीक ने की ओहो किसाना दे प्रती हमदर्दी रख देने sympathetic दा मतलू हुंदा बचे ओ हमदर्दी पूर्वक विभार की इस तरह दा विभारों कर देने जे कर तो आड़ आंसर येस या नोच है ता उस दा विशाने कारण दसना है कि अजे हा क्यूं है तब अच्यों असी चैप्टर दे ओर्थ पैसेज दे विच पड़े आसी ते काफी डिटेल पड़े आसी कि जड़े rich countries दे जड़े वसनीक ने उना दा किसाना देनाल या खिती बाड़ी देनाल कोई वावास्ता रहाई नी है उन्हों out of touch हो चुक्ए है न तो उन्हों सुपरमार्केट जान देने अपना सारा समान उत्वों ले आन देने उन्हों लगदा है क्योंना दी सारी हैं ज़रूरतां सोपरमार्केट मॉल्स वगरा पूरियां कर देने इतो था के अनाज भी ओ बहुता ज्यादा अपनी डेली खराक दे विच यूज नी कर दे सारा सी नोट्च देता के ओहों फामर्स दे प्रती सिंपेथेटिक नहीं हन उना प्रती हमदर्दी नहीं रख दे क्योंके जड़े सीरियल प्रड़क्ट्स ने अनाज देना रलेटिड जड़े पाद ने ओहों उना दी डेली ब्रेट दा बहुत ही छोटा जा हिस्स है पोश अनाज बहुत कड खान देने अलाके साड़े देशान चता असी बहुत ज़्यादा आज खाने तिने टाइम ही खाने लेकिन हो इक टाइम भी नहीं खान दे एथे बचे उजड़ी डेली ब्रेट नुमैं कोर्ट्स पाया है सिंगल कोर्ट्स पाया है इसली पाया है क्योंके देली ब्रेट दा जड़ा प्रेज है शबद है एहे चैप्टर दे विच्चों इसे तरह ही आएने याद करो चोथे पैसे दे विचा पाया एक लाइन भी पड़े सी गिवास दिस डे अवर डेली ब्रेट ओ छोटे हुन दे जरूर बोल दे सी ए वाली लाइन गिवास दिस आही गले थे लिखी होई है दे हाव लास्ट दियर कोंटक्त विद दी फार्मर्स एंड एक्रिकल्चर तजी में की हुनी अपगल किती है के ओना दा जड़ा नाता तुट चुक्या है वना दा संपर्क तुट चुक्या है किस देनल किसाना देनल अच्छेती बाडी देनल त जो exercise देती हुई है उस देविचे शामल है असान वे पुछे आ गया है कि दो तरिक्के तुसी mention करने ने उनना दे बारे जिकर करने है जिनना देविच इस गल्दा जिकर होवे कि जड़ी Mexican Dwarf Wheat है Mexican, Mexico Shabato बने हैं बच्चेव Mexico एक country दा नाम है अमरिका महादीब दी country है ता ओथे जड़ी एक wheat दी variety developed किती गई सी जिसनों के Mexican Dwarf Wheat किया गया सी ओहो प्रमपरागत जड़ीयां wheat दियां किसमा ने varieties ने उनना तों हो किस तरह डिफर कर दिया किस तरह पिन है या अलग है ता सिंपल शब्दां दे विच बच्चेव अपँ ए समझिये के Mexico देश दे विच जड़ी कणक दीक किसम दा इजाद किता गया सी डिवेल्प किती गयी सी उसनों विक्सिक दिता गया सी ओहो पहला वाली कणक दीक किसम नालों किस तरह पिन सी इस तरह अलग सी एदे वारे साने दो गला लिखनी आने तब च्चेव असी चैप्टर दे नोमे पैसेज दे विचे पढ़या सी के Mexico देश दे विच बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव रिसर्च होई सी बड़ी जोश वाली रिसर्च खोज होई सी एहे खोज टू डैकेट्स या वी साल तक चल दी रही ते एनी रिसर्च तो बाद फेर एक मैक्सिको देश दे विच कनक दी किसम बनाई गई जिसनों के मैक्सिकन डवाफ वीट कहा गया डवाफ ता मतलब होंदा बच्चेव बोना जो काद्च छोटा होवे उसनों अपन डवाफ कहने है क्योंके ए वाली जड़ी किसम इजाद किती गई एहे काफी ज्यादा छोटे काद्धी सी इसकरके इसनों मैक्सिकन डवाफ वीट कहा गया ए जड़ी किसम सी एहे एक तब नैचुरली छोटे काद्धी सी अते दूसरा है चाड़ बहुत ज्यादा दिन दी सी एही गल्लां सी आंसर चलिखांगे तासाड आंसर है जी दा हाइट ओफ दिस डवाफ वाराइटी इस लेस दन दा फफ दा ओल्ड वाराइटी के इस बॉने किसम वाली जड़ी कनक सी उस दी जड़ी हाइट सी उस दी उच्चाई ओहो कट सी is less than ओहो कट सी किदे नालों पुराणी किसम नालों जो मेक्सिको देश चे पहला कनक दी किसम बिजी जान्दी सी उस नालों इस दा काद काफी कट सी इक गलता एख जी दूसरी गल इट हैज वरी हईग्री येल्ड कंपेस्टी मतलब यह ठे इसे ही मैक्सिकण वीत वाराइट इनू के это के इस दी जड़ी चाड सी हाइग्र येल्द, हाइग्र येल्ड येल्ड दा मतलब के इस दी जड़ी शी्यमाुट हीड़ दानें दा चाड़ सी यीउल्ण दा मतलब चाड़ काफा जयाद इस best काफे जया जया बातला सि था था ज़सी दास्ते जी इक डिक्षकश safe सी ग्रेंट मेर चाड़ बहुत जयाधा सी केरनेया čia कोैश्चछन ही होया कि हरी करांती ने किस तरहांदे मिरेकल किस तरहांदे क्रिश में दिखाए हरी करांती आई उस नहीं कूछ वापरए की कूछ अलग ओया शानदार होया उस दे बारे से दसना है तब अच्यो चैप्टर ले अठमे पैसेज देृशं द विच Jonahب जिस दे विच दस्या गया के Green Revolution, केडे सीरियल चाहिए, वीड चाहिए, राइस चाहिए, या मेज चाहिए, ता उस दा काफी ज्यादा जीकर अठ्वें पैसे चाहिए सी, ते अपा बहुत ही डिटेल दे विच पहरा पड़या सी, असी आंसर हो तो ही लेया है, के इन इंडिया येल्ड मैं तो पहले ही दसे चाहिए, अते पर हेक्टेयर मतलब एक एकड़ दे पिछे, ता इक एकड़ दे पिछे, कोई भी इन आज दा चाहिए, असी उसनु येल्ड पर हेक्टेयर कहने है, मैं तो आनू एक एक्जाम्पल है, के वी ग्लोसरी नोट्स दी मदद नाल, त अपारत दे पाकिस्तान दे विचे जड़ा वीट दा, कनक दा येल्ड पर हेक्टेयर सी, प्रती एकर चाड़, ओ बहुत ज्यादा वदिया इस ग्रीन डेवलिशन दे करके, सब तो पहली गलता है इसी, दूसरी गलता है इसी, दूसरी गलता है जी, के इन वेस्ट पाकिस्त दे चाड़ दा वदिया सी, ता एक क्रिश्मा ए होया जी, ग्रीन डेवलिशन दा, फेर असी ये भी पड़िया के, there is small but important increase in the production of maize in इंडिया एंड पाकिस्तान, ता मेज दी गाल भी आई जी, मेज अथे, ता उनु पताया मकी नूँ कहा जान दा बच्चे हो, ता मकी दी प important वदी सी, दा rice production in Philippines, Ceylon and Indonesia has also increased, ता तिन देशां दा होर नाम आया सी, ये तिनने देश एशिया महादीब देश ने, एक ता फिलपाइन्स है जी, दूसरा Ceylon है, जिसनों के असी आज कल शिरी लंका वी कहनने है, अते तीसरा देश सी जी, इंडोनेशिया ता एना तिनना द देशां देविच, चावल दा जड़ा उत्पादन सी, ओ वी वद्या सी, इस तरीक्ये देनाल असी एस क्वेस्चन देविच ए आंसर देता है, कि ग्रीन रेवलुशन ने, हरी करांती ने, की की क्रिश में दिखाए, ता एक क्रिश में बच्यों तिन फसलांची दिखाएग एसी एकता सीजी वीट, जिसनों अपा करना कहने है, दूसरा सीजी राइस, चावल, अते तीसरा सीजी मेज, मक्की, ते केड़े केड़े देशांच एक रिश में होए, इस दाविज दिकरा आपा इस आंसर देविच कर दिता है, स्टुदेंट्स असी लस्टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे, आलरी बहुत सारे चैप्टर्स कवर कर लेने, साथी पहली बुक दियर तो अल्दा म्यूजी दे असी काफी सारे चैप्टर्स जे में के सादा पहला चैप्टर वार्यर अगेंस वीड्स, दूसरा चैप् इसे तरह साथी सेकंड बुक दे बहुत सारे चैप्टर जिवें के पहला चैप्टर हिंद की चादर शीर गुरू तेग बहादर जी, फूर चैप्टर दा गैंबलिग मैच, सेवन चैप्टर दा एटर्नल वाई, अते नाइन चैप्टर आफ्टर आफ्टर ट्वेंटी यस क इसे कवर कर चुक के हाँ, मैं इना सारे चैप्टर दे, comprehensive explanation अते analysis दे video, इना दे question answers दे video, अते इना देना related exercise solution दे सारे वीडियो आलेडी तोर्डनल शेर कर चुक के हाँ, असी dear to all the muses दा दस्वा ऐसे, the green revelation, continue किता होया है, ता जैकर बच्चे हो तुसी इसे सारे चैप्टर द इसे वीडियो देखना चाहन दे हो, ता मैं तो अनू सक्रीन दे, टोप राइड कॉर्नर दे अपर, प्लस टू क्लास, इंग्लिश इलेक्टिव दा, वेलीज दा लिंक प्रवाइड कर रहे हां, जिस्ते जाके तुसी इसे सारे वीडियो देख साथे, ता students, असी हुन तक ज नाल काफी importance राख देने, तेहुन असी ओना questions नू ही discuss करन जा रहे हैं, ता साथा fourth question है जी, के in most of the countries in Asia and Africa, 70 ते विटा और पालो, और गल्ती नाल पह गया, 70 और 80% of the population is engaged in agriculture, ता लाइन दा मतलब है जी, के Asia ते अफरिका दे बहुत सारे देश, ओना दे विच्चे 70 तो 80% English दा मतलब हुंदा बच्चे ओ, जूड़े होना, but food production is not enough for people, why? परन्तु फेर भी जडी अनाज दी उतपादन हुंदी है, ओहो लोका दे लई काफी नहीं है, enough दा मतलब काफी, जेहा क्यों है? ता question है जी, के Asia अफरिका जब बहुत जादा वसों है जडी, लग पाग 70-80% परन्तु फेर भी पोजन दी फोड रहें दी है ना देशांच, ता जेहा क्यों है? ता बच्चे हो जदो असी chapter दी एक्स्पलानेशन किती सी, ता chapter दे 6 में पैसेच इस कल्दा जिकर आया सी, के इना countries दे विच सब तो मेन प्रॉब्लम है के चाड बहुत काट है, जड़े उ करके कद एक फसल वदिया हो जान दी है, जे वर्खा हो जे जे ना हो वे ता फसल वदिया नहीं हुंदी, ता सियो सारी अंगलना इस आंसर च लिखांगे, ता आंसर है जी, के इन दीज कंट्रीज, दा क्रोप यिल्ड इस लो, के इना देशां देविच, के ड़े देश एही एशिया अफ्रिका, जिना देविच ज्यादा ता डिवेल्पिंग कंट्री जान देने, जिना साड़ा इंडिया भी शामल है, के इना देशां देविच जड़ी फसल दी जड़ी चाड है, वो बहुत काट है, क्रोप यिल्ड दा मतलब फसल दा चाड, क्रोप दा मतलब फसल की सा दियं में गर्ण ने की सिरियल कृप्स अनाजडू नियाँ विचछावलता मिल जानी है सकसेस जिनना नूचाड ठीक मिल जान दी है फरका होन नाल ता उनना दी जिन्दगी सह जादी है परन्तु कई वरी वर्खा नहीं हुन दी ता वर्खा दे ना होन करके उस अनाजदा चाड बिल्कुली नहीं हुन दा ते फेर जिंदगी होना दी खड़ जन दी है ता वना दा जड़ा सर्वाइव अला बच्चे वो सीरियल कुरोप्स दी सक्सेस ते फेलियर ते डिपेंड करदे अपा यही लाइन लिखी है अंडरन्यूट्रीशन एंड माल्यूट्रीशन आर वाइट सप्रेड तासी उस पैसे चेवी पड़ेया सी तो तरह दियाँ एन देश दे ग्रीब लोक का अंदे बच्चे अनू प्रावलम आनदी है एक तां दी है जी अंडरन्यूट्रीशन दूसरी है मालन्यूट्रीशन पला नेशन कर दो है मतलब जो पूरे पोशकतात बच्चे नू नहीं मिल दे उसदी development पूरी तरह नहीं हो पांदी उसनू under nutrition कहांदेने mal nutrition दा मतलब वे हो जानदा बच्चे वो के उसनू पोशकत अत्ता मिले परन्तु वो balance नहीं मिले कोई चीज ज्यादा मिलगी उसनू कोई कट जिमें आया मालो के carbohydrate ज्यादा मिलगी, protein ना मिली या जड़ी चीज मिली ओ भी प्योर ना मिली उसदे विच वी कोई मलावट सी ता इस चीज नूँ असी mal nutrition कहने है ता ए जड़ी under nutrition ते mal nutrition है एहे पूरी फैली होई है ना देशाँच wide spread दा मतलब फैलिया होना the diet consists mainly of cereals हून एना लोग कांदी जड़ी diet है एथों दे ग्रीब वसों दी जड़ी diet है ओ ज्यादा तार कादी है जी cereals सी cereal मतलब अनाज ज्यादा तार वो अनाजी खांदे ने consists दा मतलब के इस देविचे जड़ा जड़ा portion है diet दा पोजन दा portion है ओहो अनाजी पूरा करदा है उने अनाज केड़ा है जी चावल, करनक, मक्की animal proteins are very costly उन्हों non-veg नी खांदे क्योंके non-veg तों ही ज्यादा protein मिल दिया थे animal proteins इना दिशां चे बहुत ज्यादा मेंगी है दा population is huge वसों बहुत ज्यादा है and it is out running दा agriculture production अते जड़ी population है इड़ दा मतलव है थे वसों तों ही है के जड़ी population है एहे खेती बाड़ी दी production उस दे उत्पादन नू out run कार रही है out run दा मतलव हुन दा बेटा पिछे चड़ना इना देशां दी वीचे हे वड़ी प्रावलम है बच्यों के इना देशां के वसों भी बाद रही है ते हरी करांती दे करके सीरियल प्रOULDACTION भी दी है परंतु जड़ी वसों दी वदन दी दार है औहो अनाज दी उत्पादन दी दार नालो किते जयादा है इस करके इना देशां दी लोकां दे विच स्टार वेशन, पुख मरी, हंगर ये सारियां चीज़ां सी देख दिया है ये सारियां गल्लां सी चैक्टर दे छे में पैसेज पढ़िया ने फिफ्थ कोस्चन है जी के हाओ डिड मैक्सिको पेव दा वे to rapid increase in production of wheat in other countries हाओ दा मतल हुंदा बच्चेव किस तरा कि किस तरिक्के नाल मेक्सिको देशने जिमे मैं तरनू पहलां दसे आसी बच्चेव मेक्सिको अमरिका महादीब्दा एक देश है किस तरिक्के देनाल मेक्सिको देशने पेव दा वे एक रस्ता दिखाया पेव दा वे एक बच्चेव फ्रेज उन्दा जिस दा मतल हुंदा रस्ता दिखाया इस तरिक्के नाल मेक्सिको ने रस्ता दिखाया बाकी कंट्रियां देविच बाकी देशां देविच कनक दी उत्पादन नू तेज़दी नालवदा उनले तास क्वेस्चन ने होया जी के मेक्सिको देश ने बाकी देशानू किस्तरा रस्ता दिखाया के ओवी अपने अंदर कनक दे उत्पादन ची तेज़दी नालवदा कर सकन ता बचियो चैप्टर दे नोमे पैसेच आपपाई पड़या सी के मेक्सिको देवीच टू डेकेट्स दी एक एग्रेसिव रिसर्च होई जिसनाल एक मेक्सिकन ड्वाफ वराइटी बनाई गई जोके एक कनक दी किसम सी अपपाईस देवरे पहला वी क्वेस्चन च पड़ चुक्केया उस वराइटी दा जड़ा चाड सी बच्चेव पहला वाली जड़ी ओल्ड वराइटी सी उसनालो दुगणा ते तिगणा सी ता क्योंके वराइटी मेक्सिको देश ने सारे संसार नो दित्ती ता हुन ओ वाली जड़ी कणग दी वराइटी सी मेक्सिकन डवाफ वराइटी ओ सारे देश ओही यूज करन लागे ते ओनाने अपनी कंट्री देविच वी कणग दा चाड पहला नलो दुगणा तिगणा कर लेया तासी आंसर ही लिखांगे जी आंसर है जी के इन मेक्सिको दा हाई-yielding Mexican डवाफ वराइटी सी वीट दी जो के हाई-yielding ज्यादा चाड वाली वराइटी सी इसनू डिजाइन किता गया सी इसनू ब्रीड किता गया सी बचेव ब्रीड दी सेकिंड फ़र्म ते थर्ड फ़र्म ब्रेड हुं दी है ब्रीड दा मतलब हुना है जो दो या तिन किसम दी है चीज़ा नो औसी मिला के एक नमी कोई किसम इजाद करिया उसनू ब्रीडिंग करना के हई-yielding कर वाईटी ता क्योंके मेक्सिको देश्द एवाली जडी व्राइटी सी, इसनू properly cultivate जदो किता जान्दा सी, properly मतलब सही तरिक्के नाल, cultivated दा मतलब एशनू बिजया जान्दा सी, एशनू इखेती कित्ती जान्दी सी, फेर एहे double थे triple दुग्णा, जा तिग्णा चाड़ देन्दी सी, ये वाली वराइटी, तब अच्छो ए गलना सी नौमे पैसेज बढ़ियां सी, जेकर इस वराइटी नू तरिक्के नाल बिजया जन्दा सी, इस नू प्रॉपरली कल्टिवेट किता जन्दा सी, फिर दुगनी तिगनी चाड़ देंदी सी, क्योंके मैक्सिको देश देश फिर यूज किता जान लगया, ते संसार दे हरी कदेश नू इस चीज दा लाब मिलया, सदा सिक्थ क्वेस्चन है जी, के वट हैस दा ग्रीन रेवलुशन फोस दा इंडियन गवर्मेंट तो डू, हरी क्रांती होई है, ग्रीन रेवलुशन ने, इसने पार्ती सरकार नू कि मजबूर करता, हुँ देखो हरी क्रांती आगी, हरी क्रांती आन दे नाल, पार्ती सरकार दे उपर केडियां जिम्मेवरियां यां, जो नू निबानियां पे यां, उसनों कम करने पे ए है जी क्वेस्चन, तब च्यो बिलकुल लास्ट वाले पैसेज, दसमें पैसेज आड़ी सी, कि 1988 देविच जदो एकदम हरी क्रांती आई, बहुत ज्यादा अनाज दी पैदावार देविच वादा होया था, सरकार उस समें प्यार नी सी, उसको ले उनने ज्यादा स्टोर हाउस नी सी, कि गुदाम नी सी जित्थे है, एननी ज्यादा अनाज नू रख साग पूरी क्वशिश किती सी, तासी अंसर हो ही लिखांगे जी, ता अंसर है जी के दा इंडियान गोवर्मेंट इस इंप्रूविंग इट्स पब्लिक सर्विसिस, यहरी करांती देआन देनाल जड़ी पार्ती सरकार है, एहे सुदार कर रही है अपनी पब्लिक सर्विसिस दे एक्सपैंड दा मतलब वदाया गया है, तांके जड़ी वदी होई ग्रेन परड़क्शन है, वदी होई उनाज दा पादन है, उसनों स्टोर किता जा सके, ता ज्यादा अनाजनों संबन दे लई, सरकार वेर हाउस दी कपैस्टी वदा रही है, देर आर बैटर रोड्स, बै जड़ी रिलाए न, नुक्या जन्द है, अथे वदिया स्कूल, जड़े सदे इंडियान विलेजर ने, पार्ती पिंडाच रहन वाले लोक ने, ओना देले ही सरकार बना रही है, ताज, दा सेपरेशन बिट्वीन दा इंटलेक्ट एंड लेबर क्लास इन इंडिया इस कमिं ता चैप्टर दे बिल्कुल एंड दे विच, महात्मा गांधी जी दी कही होई गल्दा जिकर सी, के पिछले 40 साल ना तो, साडे पारत दे विच एक गैब बने होया सी, ओ गैब की दे छीगा जी, बुद्धी जीवी वरग, जिसनो इंटलेक्ट कहने हैं सी, अते दूसरा व इह गैब, इह जड़ा बखरे मां सी, इह कटना शुरू हो गया सी, क्यों? क्योंके हून लेबर क्लास नो भी, ओ सारियां पब्लिक सर्विसीज मिलन लग गयां सी, जो एक इंटलेक्ट ते रिच जड़ा तबका सी, जो शेर्च बैठा सी, उसनों मिल रहा सी. सदा शेफ़ यह करना करके, कशनर रिच बाखरे मां सी, काफी इंपौटेंट क्वेस्टण है, बच्चे व, इसनों तुसे जड़ूर याद करना के। नो में पैसेज देवी चैप्टर चा सी बड़ी डिटेल च पड़या सी, शुरू ची ये लाइन आई सी के कोई स्ट्रोक ओफ लख नी सी, कोई किसमदी खेड नी सी, या कोई नेचर दा एक्सिडेंट नी सी, जिस देगार के पारते पाकिस्तान चे ग्रीन रेवुलिशन आई या इस देवीच, वीट देवीच पैदावार च एनना ज्यादा वादा होया है, वोदा सिंपल इकलोता कारन सी, के एक साउंड रिसर्च होई सी, बहुत ही वदिया खोज बीन होई, साइंटिस्ट ने खोजा कितियां, एक नमी वराइटी बनाई गई वीट दी, चावल दी जिस नाल, इनना जाना जड़ा चाड सी, वो बहुत ज़्यादा वदिया सी, तासी आंसर बच्यों ही लिखांगे, दा सक्सेस ओफ ग्रीन रेवलिशन इन पाकिस्तान इस नाद बिकोज अफ एनी लख और एन एकसिदेंट, रादर इट इस बेजड ओन साउंड रिसर्च, क आता है देच कोई लख सीगी जी, ना ही है देच कोई नेचर दा एकसिदेंट सी, सगों, रादर दा मतल होंदा बच्यों सगों, सगों इहे अदा इस थी कादे ओपर बेज सीगी जी, साउंड रिसर्च, वदिया खोज होई सीगी जी, वी सालन दी खोज सी, दो डेकेड दी जिस करके नवी अवराइटियां बणियां, सिरियल्स दियां, और ते उना ने दुगणी तिगणी चार सानूं दिती, जिस करके इंडिया ते पाकिस्तान दे विच ग्रीन डेवलेशन आ सकी, स्टूडेंट्स में प्लसवन आते प्लसटू क्लासिज दे जर्नल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे विडियोज बनाये हुए हान, इना विडियोज नू देखन दे ले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपकसूद लव लर्निंग टूली टाइप करो, रिजल्ट वीच आई पहली साइट दे दीपकसूद दे जाक इसे तरह करों द üzे हैं, इससे तरह के चुन सारिव ओडलिश के लिचाट से शीरड़ आ और पहली सारी प्रापत दो द अजयरे हैं, आते इस तरह मैं क्लास ग्यारा दें ग्रैमार दें वीडियो लिच बनाये हुई हैं, ता वो सारीये विडियोज सायरे हैं विडियो दे प्रपत हो जान गिया, ते एक प्लेफिट ईंग्लिष इलैटिव स्क्लास 11 है चैसल頭 5 ऐसे पहले लोगने लुप मट्रभाद्यार में O अर्थ ने, ओहो की ने, हरी क्रांती दे, अर्थां तो मतलब उच्छा जा रहे है, कि हरी क्रांती दा मतलब की है, तो इस दे कई सारे मिनिंग ले गए ने, ओ केडे केडे ने, तब अच्छो चैप्टर दे, बिल्कुल पहले पैसेज दे विच्छी राइटर ने, ग्रीन यूज करना थोड़ा जा प्रीमेचियोर है, टू अप्टिमिस्टिक है, ते टू ब्रॉड इन स्कोप है, राइटम लगद है, कि हजे ग्रीन रेवलिशन पुरी तरह आई नहीं है, सारिया फसलां दे विच नहीं आई, अते सारे देशन वो इस दा फैदा नहीं होया, ता यूज करके ग्रीन रेवलिशन सही मैने अचा जे नहीं आई, तो असी अंसर लेया जी, ता अंसर है, कि इट कॉन्वेज दा आइडिया इन यील्ड पर हेक्टियर, इन टोटल प्रड़क्शन ओफ आल क्रोप्स अक्रोस मैनी कंट्रीज, यंदे इस आइडिये दे बारे सान याद करने, इस दे बारे मैं तो पहले ही दासते हैं, कि चाड प्रती एकड, इक एकड दे विच, किसे भी अनाजदा किनना चाड होंदा है, उसनों यील्ड पर हेक्टियर कहने, ता इक मतलब दा बच्चे वदा ही है, कि यील्ड पर हेक्टियर है जड़ी, ओहो, सारियां क इस दे विच, सारियां कंट्रीज दे पैदावार चे किननी हो रही है, इक दा मतलब ए हो गया, इट अलसो सजेस्ट दे आल फार्मर्स आर बेनिफिटीड युनिफॉर्मली इस दा इक अर्थ ए भी है, सजेस्ट दा मतलब सानू इवी इक अर्थे दा सजाया जाना है, कि सा आरे संसार दे किसाना नू, ग्रीन रेवलेशन तो लाव मिले है, इक अर्थे होया, दुजा है जी, यील्ड पर हेक्टेर, तब चे वी इंपोर्टेंट क्वेस्चन है, ये तो आनू पुछलेया जाना है, कि ग्रीन रेवलेशन दे वक्खो वक्रे मिनिंग कीने, ता तुस इक ता तुसी याद रखना है, येल्ड पर हेक्टेर, अते दूसरा, कि आल फार्मर्स अर बेनिफेटेड उनिफॉर्मली, ता साथा नाइन्थ क्वेस्चन है, ये वाट इस दा मेजर मीन्स ओफ लावलीफूड अफ लावलीफूड अफ अफ दे आन पालियो, वाट इस द जड़े विकास चील देश ने, इना देशां देविच जड़े लोक ने होना दी लाइवलीफूड, लाइवलीफूड दा मतलो हून दा बच्चे ओ अजीव का, इसा कमाऊना जिसनू कहने है, जिन्दगी चलाऊना, उस दा मेजर मीन्स मतलो मुख सरोत की है, कि वो किस तरी के नाल अपना गुजाराबसर कर देने, अंडर डिवेल्प कांट्रीज देविच, आते इना लोकां दी जिन्दगी दी क्वालिटी किदां दी है, वाट इस दा क्वालिटी ओफ लाइव, इना देशां दे लोकां दा जीवन पदर कहो जया है, तब अच्छे ऐसी छे में प पुख मरी दा समना करना भी पहन दा है, तबसे आंसर लिखांगे जी, दा मेजर मीन्स ओफ लाइवली हुड ओफ दी कंट्रीज इस एग्री कल्चर, के इना कंट्रीज, इना देशां दी आजीव का दा जड़ा मुक्सरोत है, ओ है जी, अग्री कल्चर खेती बड़ी, तब इक शब्चे दा उन्सर है, ग्री कल्चर, इस बीपल लिवए डा सब्सिस्टेंस लेवल, एग्री को वी यह और के नियूग सर्टी सिरक रापा कहन दे बशोत ही, ओ जी रहने, किस तरह जी रहने ए हुथ हुझ क्सक्राव्क्त नभी पता है, एगले लोक ने ईहे बीलकुल जिन्दगी दे हेठ ले पद्दर दा सबसिस्टेंस लेवल ते रहरे ने सब्सक्राइब लास्ट क्वेश्चन है जी के इन विच कंट्रीज देर हैस बीना ट्रमेंड़स प्रोग्रेस इन इंक्रीजिंग सीरियल प्रोडक्शन के केड़े चैप्टर दे अठ्थमें पैसेज दे विच बच्चयों इस कल्दा जिकर आंद है एक एड़े केड़े देशन दे विच अनाज दे पैदावार दे विच वाददा हुए है ता हो देशने जी इंडिया, पाकिस्तान, फिल्पाइन्स, अफगानिस्तान, सेलोन, इंडोनेशिया, इरान, केनिया, मलाया, मुरको, थाइलेंड, टुनीशिया, एंड टर्की, ता बहुत सारे देशने जी जिना दे विच ग्रीन रेवलेशन दा असर होया है ते उथे ग्रीन रेवलेशन करके अनाज दे उतपादन देश बहुत ज्यादा बहुत सारे देशने तुसी एना दे विच्चों जो तो अनू देश याद रह सकते हो नादे पंचे देशन दे नाम तुसी याद कर सकते हो अते एक्जाम दे विच्च तुसी अपने अंसर च लिख सकते हो ता इस दे नाली बच्चे हो साड़े सारे short answer type questions cover होंदेने मैंनों पूरी उमीद है के तो अनू यह सारे question answers समझ आ गए होंगे फेर भी जेकर तोड़ा कोई भी doubt है ता तुसी मैंनों comment section दे विच पुछ सकते हो वीडियो दे end ते मैं तो अनू मेरे दोरा बनाए होए plus two class English elective दे the dear to all the muses वाली book दे बहुत सारे chapter दे question answers दे वीडियो दे links सक्रीन दे उपर प्रवाइड कर रहे है next वीडियो दे विच अपा किसे होर chapter नू लेके discuss करांगे जी फेर मिल देयां तन वाद